भारतीय टीम को अंग्रेजों के खिलाफ अपने ही घर में मिली हार की हर तरफ चर्चा हो रही है। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान नासिर हुसैन ने कहा है कि हैदराबाद टेस्ट में मिली हार भारत के लिए खतरे की घंटी होनी चाहिए। इंग्लैंड की बेसबॉल रणनीति धीमी पिचों पर भी प्रभावी है। इंग्लैंड ने पहले गेंद से ही आक्रामक बेसबॉल रणनीति अपनाने के बाद से एक भी टेस्ट सीरीज नहीं गंवाई है। पहले टेस्ट में ओली पोप के एक सौ छियानवे रनों की मदद से उसने भारत को 28 रनों से मात दी। उन्होंने कहा कि भारत के लिए वो खतरे की घंटी है, क्योंकि इंग्लैंड ने दिखा दिया है कि बेसबॉल यहाँ भी असरदार है। हुसैन ने स्काई स्पोर्ट्स के लिए अपने कॉलम में लिखा कि भारत ने पहली पारी में 436 रन बनाए, लेकिन और भी बना सकते थे। भारतीय टीम बेहतरीन है और वापसी करेगी। इतिहास गवाह है कि इंग्लैंड के लिए यहाँ जीतना आसान नहीं रहा है। उन्होंने आगे लिखा है कि इससे साबित होता है कि इंग्लैंड के पास गजब का आत्मविश्वास है, उन्हें अपने खेलने के तरीके पर भरोसा है। बाहर की बातों को लेकर वो चिंतित नहीं है। मैं उनकी जिद का कायल हूं। अगर आप उन पर शक करेंगे तो वो और जिद्दी होकर आपको गलत साबित करेंगे। ये अच्छी बात है क्योंकि आप लगातार सुनते रहते हैं और आपके बारे में जो लिखा जा रहा है उसे पढ़ते हैं। उन्होंने आगे लिखा कि पोप ने रविचंद्रन अश्विन, अक्षर पटेल और रविंद्र जडेजा को सहजता से खेला और भारतीय स्पिन तिकड़ी को दूसरी पारी में बेअसर कर दिया। पहली पारी में वो 190 रनों से पिछड़ गए थे, लेकिन इतने बेहतरीन स्पिनर्स के सामने ओली पोप ने एक यादगार पारी खेली। वहीं पहली पारी में जूझते दिखे टॉम हार्टले ने भी सात विकेट चटकाए। टेस्ट डेब्यू करने पर काफी दबाव रहता है, लेकिन हार्टले ने दूसरी पारी में उसका बखूबी सामना किया। तो इस मैच में इंग्लैंड के शानदार प्रदर्शन पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और क्रिकेट से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.